नमस्कार दोस्तो टूडे टॉप जीके में आप सब का स्वागत है आज इस वीडियो में आप लोग जानेंगे कि सरकार आनलिमिटेड पैसा क्यों नहीं छापती है क्यों सरकार कम पैसे छापती है इसका रीजन क्या है इसका कारण क्या है तो चलिए आप लोग जान जाएंग आप सभी के मन में एक सवाल तो जरूर आया होगा कि सरकार बहुत सारे पैसे छाप कर हम सब लोगों को अमीर क्यों नहीं बना देती आज मैं आपको बताऊंगा कि सरकार ऐसा क्यों नहीं करती है वो एक साथ बहुत सारे नोटों को क्यों नहीं छापती है अगर सरकार ने ज्यादा रुपे च्छाप लिये तो रुपे की किमत कम हो जाएगी और बजार में जो चीज आज एक हजार रुपे में मिलती है वो एक लाख रुपे में मिलने लगेगी इससे आपके पास पैसे होते हुए भी आप गरीब ही रहेंगे इसका मुख्य कारण यही है कि सरकार रुपे कम च्छापती है सरकार को यह पता है कि ज्यादा पैसे होने से बजार की चीजों की कीमत भी सातवे आसमान पर पहुँच जाएगी और आज एक रुपे की कीमत एक रुपया है जब हम लोग के पास ज्यादा पैसा हो जाएगा तो उसकी कीमत बहुत ज्यादा घट जाएगी इसलिए सरकार ज्यादा पैसा नहीं छापती है यह वीडियो आप सब को कैसा लगा अगर अच्छा लगा लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तब तक के लिए दीजे इजाज़त नमस्कार थैंक यू